दिल्ली की अरविंद kejriwal सरकार अपने तीसरे कार्यकाल का दूसरा बजट पेश करने जा रही है। यूँ तो इस बजट से तमाम लोगों को उम्मीदें हैं, लेकिन विपक्ष में बैठी भारतीय जनता पार्टी भी इस पर नजर गड़ाए हुए है। मौजूदा समय में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष आदेश गुप्ता का कहना है कि कोरोना महामारी की रोकथाम में दिल्ली सरकार पूरी तरह से फेल साबित हुई है, लेकिन मौजूदा समय में बजट में क्या कुछ ऐलान होते हैं इस पर भी नजर है। वो कहते हैं कि मौजूदा समय में परिवहन की लचर व्यवस्था, प्रदूषण की समस्या और ऐसे तमाम मुद्दे हैं जहां सरकार को ध्यान देना चाहिए। क्या कुछ कहना है आदेश गुप्ता का, साथ ही क्या कुछ सुझाव उन्होंने दिल्ली सरकार को दिए हैं, आइए जानते हैं।
दिल्ली सरकार की तरफ दिल्ली की जनता की निगाह जाती है। जब दिल्ली में transport system, public transport system बिल्कुल लचर है, नई डीटीसी बसें नहीं आ रही हैं, पॉल्यूशन पर सवाल उठ रहा है कि दिल्ली सरकार ने जो कदम उठाने चाहिए थे वो समय पर नहीं उठाए, और दिल्ली के अंदर आज जो क्लस्टर एरिया है तो प्रधानमंत्री आवास योजना को उन्होंने लागू नहीं किया। आज दिल्ली का जो गरीब आदमी है, दिल्ली में मध्यम वर्ग है, बहुत सारी समस्याओं से जूझ रहा है, वो चाहे पानी गंदा आ रहा हो या फिर दिल्ली में ट्रांसपोर्ट सिस्टम लचर है, और दिल्ली में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में बहुत पीछे है। जो रैंकिंग आई है पूरे देश की, तो ट्रांसपोर्ट सिस्टम में दिल्ली नीचे से पाँचवें पायदान पर है, और दिल्ली में ओवरऑल ईज़ ऑफ लिविंग में दिल्ली तेईसवें स्थान पर है। ये दिल्ली के लिए बहुत निराशाजनक है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार ने गत छः वर्षों से प्रचार प्रसार पर, एडवर्टीजमेंट पर ज़्यादा जोर दिया है। उन्होंने नीचे स्तर पर जो काम करना चाहिए था वो नहीं किया है, उसमें नाकाम साबित रहे। ये बजट में दिल्ली के लोगों का जो रोजगार टूटा है उसकी भी एक आशा की जा रही कि रोजगार बढ़ाने वाला बजट हो, रोजगार परक बजट बने, दिल्ली में डेवलपमेंट का बजट बने, यमुना जी की सफाई हो, प्रदूषण की समस्या है, ये सारी समस्याएं हैं, इसको लेकर दिल्ली की जनता बजट को देख रही है।
तो रोजगार, विकास और यमुना की सफाई जैसे ऐसे तमाम मुद्दे हैं जिस पर दिल्ली प्रदेश भाजपा दिल्ली सरकार से उम्मीद लगाए बैठी है। आदेश गुप्ता का कहना है कि दिल्ली सरकार को प्रचार प्रसार पर कम ध्यान देकर लोकल लेवल पर लोगों की समस्याओं का निवारण करना चाहिए। अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में बजट में क्या कुछ घोषणाएं होती हैं और विपक्ष उससे कितना संतुष्ट हो पाता है। आकाश शर्मा, ETV Bharat, Delhi.